तो भगवान ने 16,000 कन्याओं को स्विकार करके इन सब के साथ विभा करके इनको अपना नाम दिया, सम्मान दिया और एक बात और 16,108 विभा करने के बाद ऐसा नहीं कि एक ठाकुर जी ने 16,000 कन्याओं के साथ विभा कर ले भगवान ने स्वयम के भी 16,108 अलग-अलग स्वरूब धारन किये और भगवान सब के साथ अलग-अलग विराजमान रहते थे तो इस प्रकार भगवान की विभा की कथाई फिर जरासंद नामक देति का अधार किया एक राजा का अधार किया फिर भगवान ने राजसु यग के द्वारा पांडवों के यग को पुर्ण किया है शुशुपाल रंतवक्र का अधार किया है शुशुपाल को चक्र से उधार करते हैं भगवान पॉन्रक नाम का एक राजा था इसका भी भगवान ने उदार के ये अपने आपको भगवान का अवतार गोशित करता था ऐसे अवतार आज की डेट में भी बहुत सारे भारत में हैं जो अपने आपको भगवान का अवतार गोशित किये फिरते हैं स्वयंबू भगवान है वो, खुद के बने बनाए भगवान, दो-चार उनके चेले संग लग जाते हैं, जी हो, जै हो महाराज, जै हो महाराज, और भगवान साइड हो जाते हैं, भगवान कोने में हो जाते हैं, और वो बन जाते हैं मुख्य, उनी का फोटो गले में, उनी का फोटो मंदिर में उनी का फोटो गर्म साब जगे बस वोई वोई दिखाई देते लेकिन दियान रखना ये सब आडम बर है कृष्णम बंदे जगत गुरू गुरू भी गुरू भी जरूर गुरुर ब्रह्मा गुरुर विश्रू गुरुर देवा महिश्वरा लेकिन गुरू कभी नहीं कहेगा कि मैं भगवान हूँ गुरू हमेशा ये कहेगा मैं भगवान का दास हूँ और तुझे भी दास बनाऊंगा तुझे भगवान नहीं बनाऊंगा तुझे भी भगवान का दास हूँ वो सच्चा गुरू तो संत का मतलब समझे देवताओं का मतलब समझे भगवान का मतलब समझे सब को मिला मत दो भगवान भी वही है देवता भी वही है गुरू भी वही है संत भी वही है ऐसा नहीं होता, संत को संत रहने दो, मानव को मानव रहने दो, भगवान को भगवान रह, एक तो दिक्कत है ना, आजकल लोगों के जीवन में दुख बहुत है, तो जो जरासा तुमको थोड़ा सा वो टोपी वाला लालच दे दे कि हमारे पास आओ, हम तुमारे दुख हर ल भगवान कह रहे हैं, बाबा इस दुनिया में हर व्यक्ति अपने कर्मों के द्वारा जन्म लेता है, सुख, दुख, भै, साब कुछ उसको उसके कर्मों के द्वारा मिलते हैं, कोई तुमें ये गरेंटी दे हम तुमारे दुख दूर कर देंगे, कोई नहीं कर सकता, यहां इसलिए अच्छा इस जन्में भुगत के खतम करो, भगवान के पास, संतों के पास कभी भी दुख निव्रती के लिए मत जाना, मांग के लिए मत जाना, पर आज ये ठीक कर दो, कई लोग तो हमारे ही पास आ जाते, तो हमारे घुटनों में बड़ा दर्द रहता, भागव जी गुटना का दर ठीक करने के लिए लिखी थी क्या, शोगर ठीक नहीं है, तो डोक्टर को दिखाओ, आप चलिए इतना भी मालों, आप आशिरवाद मांग सकते हो, कि हमारा स्वास ठीक नहीं रहता, आप महापुरुशे आशिरवाद दे दीजे, थोड़ा स्वास ठीक क उसमें मंत्र दे दो, कोई थाबीज दे दो, कोई गंडा दे दो, इसे क्या लाग, देखो जिसकी श्रद्दा है मानो, मेरा किसी पर कोई जोड़ जवरस्ती नहीं, मानो ना मानो, खुशी आपकी, हम तो यात्री हैं, कल अपने घर जाएं, जिसको मानना है मानो, ना मानना मानो, लेकिन मैंने जो गुरु कृपा से सीखा है, मैंने जो शास्त्रों से सीखा, वो यही सीखा भया, करमों पर बरो सारग, मत सोचो कौन दुख, कौन सुख, अगर ठाकुर जी ने दुख दिया है, तो सुख भी देंगे, और सुख दिया है, तो दुख भी आएगा, अक लाइन क्या थी? लाइन ये थी, ये वक्त भी गुजर जाएगा, अब इसको सुख में पढ़ोगे तो धड़कन बढ़ जाएगी, ये वक्त भी गुजर जाएगा, कोई वरोसा ने, और दुख में पढ़ोगे तो तसल्ली मिल जाएगी, ये वक्त भी गुजर जाएगा, त नसली रखो, धहरे रखो, निकल जाएगा, बस भगवान का नाम स्मरन करते रहो, यह जो भक्त वैशनव होता है न, वो तो बस भगवान के अलावा उसको किसी दूसरे के पास, ना अपना भविश्य जानना, ना अपना भूत जानना, कुछ जानने की जरूत नहीं, मेरे ठाक करें, हम क्यों रोए, हम क्यों यहां तहां भटक करके, इसके पास, उसके पास एक मात्र भरोसा भगवान पर रखिये, और कर्म अच्छे करते जाए, ऐसा ही भगवान के एक परम भक्त हैं, जिनका नाम है भक्त सुदामा, सुदामा जी की भक्ती भी ठीक वैसी है, जो अभ हमारे पास धन दोलत सब कुछ है भोजन है कपड़ा पहनने के लिए है लेकिन सुदामा एक समय का भोजन पाकर के दूसरे समय भोजन प्राप्त होगा के नहीं होगा ये भी भरोसा नहीं था लेकिन फिर भी सुदामा ने कभी भगवान से कोई शिकायत नहीं की सुदामा ने भगवान से कभी कोई मांग नहीं की बस पैठे बैठे नित्य निरंतर भगवान का नाम समरन सुदामा करते रहते और एक ही बात हमेशा कहते जो बात बाबा सूरदाज जी ने अपने भाव मे कही है बाबा सूर कहते हैं सब बक्तों का एक ही भाव है बक्तों का कोई अलग भाव नहीं चाहे हो सुदामा हो चाहे सूर्दाज जी हो मैं तो कहती भी हूँ सूर्दाज जी का एक पद दिखा दो जिसमें सूर्दाज जी ने अपने सुख की कामना कियो मीरा का एक पद बता दो जिसमें मीरा ने ये काओ प्रभू दुनिया वाले तो बहुत सताते हैं बगवान इनका ये कर दो मेरे दुख हर लो, कश्ट हर दो मीरा कहती है राना जी माने फेर जहर मोक लाओ एक बार जहर तुमने दिया ना उसमें तसली नहीं है दुबारा बेज़ो मीरा का पद तो ये कहता मीरा तो नहीं कहती कि हमारे दुख संकर दूर करना